नमस्कारों शान्ती आप देख रहे हैं पीस न्यूज और आपके साथ मैं हूँ तुलसी शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला लेकिन उससे पहले देखते हैं आज की हेड्लाइन्स कलाकारों के लिए आयोजित सम्मेलिन के समापण में बोले कलाकार समाज को दुशित होने से बचाने के लिए मुलीयों का ओरप्रयास ब्रमा कुमारीत संस्था के कला इवम संस्कृती प्रबाग का आयोजन गुजरात के सूरत में पहला Online Health Millennium Summit 2021 का आयोजन जिन्दगी को सरल बनाने के लिए राजयोग मेडिटेशन पर चर्चा, कई योग विशेशग्यों ने लिया भाग राजस्तान के भिलवाडा के पतिक सेवा के इंद्व पर चिकिचकों के लिए विहासा कारेक्रम और आखिर में अमेरिका मेडिटेटिंग वेडियो शोउ, ग्रैमी अवोर्ड से सम्मानित विकी केज और गौड लिवूर्ड स्टूडियो के संयूग के परियास से अमेरिका में लॉंच हुआ ओम शान्ती अल्बम लोगों को आध्ध्याट्मिक सशक्तिकरन का मिलेगा तौफा ब्रह्मा कुमारीज के कला एवं संस्कृति प्रभाग तथा ब्रह्मा कुमारीज के गौड्ली वुड स्टूडियो द्वारा संस्कृति के सन्वक्षक कलाकार विशेपर आयोजित दो दिउसिये ई समिनार के तीसरे सत्र में वरिष्ट वाज्यो कशिक्षक भीके सूरज ने कलाकारों की समाज में क्या भूमिका है इस पर प्रकाश डाला साथ ही प्रभा की पूने सब्जोन कॉडिनेटर भीके विद्या एक्टर और राइटर वाज नायक समेट अन्य कलाकारों ने अपनी बात सभी के समक्ष रखी सच मुच आर्टिस्ट अपनी प्राचीन परंपराओं को कायम रखने में आगे बढ़ाने में बहुत भूमी का निभा रहे हैं हम सब जनते हैं कलाकारों से ही समाज जादव प्रभावित रहता है उनसे बहुत कुछ सेखता है किसी भी संस्कृती की प्रत्यक्षता उसके पहराव, खान-पान, आभूशन, संगीत, आपसी व्यवाहर के माध्यम से प्रकट होती है यदि कलाकार इन बातों को ज्यान में रख कर कला का साधरी करण करता है तो वो संस्कृती के रक्षन में साहयद बनता है ब्रह्मा कुमारी वाले भी ऐसी अच्छे अच्छी फिल्म बनाते हैं मुझे मालू में एक फिल्म तो मैंने कहाना स्वर्ग में एक सीट खाली है, मैंने खुद काम किया था स्वामिन हैन वाले भी ऐसी फिल्म में बनाते हैं बनाते हैं बनाते हैं बनाना चाहिए और ऐसी फिल्म समाज में प्रसारीत और प्रच्छीत करना चाहिए तो ही कुछ बद्रावाएगा इस काल में कोरोना के विभीशिका से हम निकल कर बाहर आए हुए उस दोरान भी जहां डॉक्टर्स ने, सफाई करमचारियों ने, सिपाहियों ने, अनेक लोगों ने अपना कर्तब गे निभाया, तो कलाकारों ने भी अपना बहुत बड़ा योगदान दिया इस राष्ट को जोड के रखा, लोगों के अंदर जो डिप्रेशन की भावनाई थी, उस दो भारने में कलाकारों का एक बहुत बड़ा योगदान रहा विश्व मंच पर आए, शिवरुत्र यग्ण रचाए, ब्रम्हान्द का वो मालिक, देखो नूर है चलकाए वही संगोष्टी के समापन यानी चौथे सत्र में अभिनेता परिक्षित साहनी, फिल्म प्रोड्यूजर मदू चोपड़ा, अभिनेत्वी सोनाली निकम, म्यूजिक डिरेक्टर और सिंगर अबु मलिक ने इस सम्मेलन के प्रती अपनी शुभावने व्यक्त की और अपने अमारे जिंदगी पे अमारे जिंदगी पे Congratulations to the Art and Culture Wing of Brahm Kumaris, wishing you all the best for the conference that you're holding, e-conference. You're always known for excellent work, you're known for being very progressive in a spiritual way and still remaining so real, so grounded. B.T. Shivani Ji का YouTube पे एक show आता था, सूल कनेक्शन करके, उस रैंपे मैं पहली बार इस प्रिचरएटी को शिवाबा की इस क्यान को सुना, संचा और इस मोर की तरफ में निकल पली. हर चीज एक आत है, हर चीज कॉंट्रिबूट कर रही है, that's how society is running, that's how we are learning, because that is how the world and the expansion of our genes are coming, the world is expanding year by year, year by year, year by, year by, or teachings around the years, that is contribution by art and artists. गुजरात के सूरत में भारत का पहला online health millionaire summit 2021 का आगाज, डॉक्टर विमल वाठी द्वारा किया गया, जिसमें healthy हमेशा course की भी launching की गई. इस उपलक्ष में डॉक्टर विमल वाठी ने बताया, कि जिन्दगी को सरल बनाने के लिए राजोग मेडिटेशन ही एक मात्र रामबान उपाय है. वही माउंट आबू के ग्लोबल होस्पिटल से वरिष्ट राजोग शिक्षीका भी के डॉक्टर बिन्नी सरीन और साउंड हिलर पंकच बोरिछा ने कमेंट्री वो म्यूजिक के माध्यम से राजोग का सभी को अभ्याज भी कराया. तो मैं वेलकम करूंगा बिन्नी जी को हेड़क्वाटर माउंट आबू से कि इस पूरे प्रक्रिया को उर्जावान करे और वहां से ब्लेसिंग्स सभी लोग जो लोग व्यू कर रहे हैं वो सभी लोगों को ब्लेसिंग्स बेजे और काइंडली शेर दिस वाच पार्टी आ अपनी ओरिजनल नेचर सेवन्ट क्वालिटीज ऑफ दसोल आइं रिमाइडिंग माइट से इस समिट के दौरान ब्रह्मा कुमारीज में मेडिकल प्रभाग के अध्यक्ष बीके डॉक्टर अशोक महता और सूरत से राजयोक शिक्षिका बीके सुनीता ने भी अपनी का नित किया गया इस मौके पर 21 से भी अधिक वर्ल्ड क्लास हेल्थ के एक्सपर्स मौजूद रहे जिन्होंने समीट का पूरा लाब लिया ब्रमा कुमारीज के रेडियो स्टेशन वेडियो मौदुबन 90.4 FM वारा तरंग डिजिटल सिंगिंग क्रतियोगिता के ग्रैंड फिनाले का आयोजन तीन वर्गों में ऑनलाइन किया गया जिसमें पहले ग्रूप में 6 से 20 वर्ष की आयूं के युवा शामिल थे चालिस से उपर वर्ष तक की आयू के लोगों ने बड़े ही उमंग उत्सा से सभागिता की इस ग्रैंड फिनाले में निरनायक के रूप में उंकार कडवे, सीमा गुलवाडी, गीता जोशी मौजूद रही, साथी आरजे रमेश मुख्य संयों जक रहे इस दोरान भागियों को डिजिटल सर्टिफिकेट और विजेताओं को पुरसकार के रूप में ट्रॉफी भेजी जाएगी। और हम सभी को मिलकर विश्व में शान्ती लानी हैं। वही दूसरे दिन विश्व बंगला मंच पर सभी ने मिलकर विश्व शान्ती की शुब आशा लेकर विश्व शान्ती दूद के रूप में कबुतरों को आसमान में उड़ाया और शान्ती का पैगाम दिया। के हुए उनके त्याग और बलिदान का सम्मान किया यह कारेक्रम खास उन शहीदों को श्रधानजली देने के लिए आयोजित किया गया था जिन पर दो साल पहले पुलवामा में आतंकवादियों ने हमला किया था इस अवसर पर CRPF, DIG प्रदीप चंदेरा, A.K. चतरुवेद के संयुप्त प्रयास से चिकित्सकों के लिए विहासा के अंतरगत कारेशाला का आयोजन किया गया जिसके अंतरगत मेडिकल कॉलेज के प्राचावेद डॉक्टर सलब शर्मा सहीद 14 चिकित्सकों ने हिस्सा लिया इस दोरान फैसिलिटेटर डॉक्टर एमल जाटव ने व पोरोना मरीजों की सेवा करते हुए जान गवाने वाले चिकित्सक एवं स्वास्ति कर्मियों के प्रती सभी ने मुंबत्ती जला कर दो मिनिट श्रद्धान जली अर्पित की अब कुछ खबरे एक नजर में बिहार के मध्यपूरा सेवाकेंद्व द्वारा राष्ट्व इसपात निगम लिमिटेट के उप महा प्रबंधक नरेश कुमार की निवास थान पर बसंत पंचमी के दिन शिव द्वजारोहन कारेक्रम और चैतन ने देवियों की जाकी का आ इंदौर के दतोदा में भागवत गीता का कारेक्रम आयोजित किया गया जिसमें उजयन स्याइप पंडित भागवत आचारे वासुदेव शर्मा ने सभी को संबोधित करते हुए कहां कि सच्चा ग्यान वही है जो अपने ग्यान से औरों के जीवन को बदल दे इसके साथ ह सेवाकेंद्र प्रबारी बीके रानी बीके श्वेता और बीके समिर्थि ने सभी को ईश्वरी संदेश देते हुए ईश्वरी साञाद भेट की करनाटक के बीदर में अध्यात्मिक कारेक्रम का आयोजन विशेश महिलाओं के लिए किया गया जिसमें सेवाकेंद्र प्रभारी बीके सुनन्दा बीके पारवतीरी महिलाओं से सशक्त बनने के लिए राज्योग और अध्यात्मिक ज्यान का सत्संग करने का आववान किया यूपी में जानसट सेवाकेंद्र की दुबारा शुक्तिर्थ में कलख्यात्रा का आयोजन किया गया जिसका उधगाटन पी एनबी के मैनेजर कांती राठी बिजनौर सेवाकेंद्र प्रभारी बीके सुरेश ने जंडा फेरा कर किया और पूरे नगर में यात्रा निकाल कर सभी को परमात्म अवतरन का दिव्य संदेज भी दिया अब खबरे अंतरवाश्ट्विय जगत की विदेश में पहली खबर USA स्थित वाशिंग्टन डी सी की है जहां अमेरिका मेडिटेटिंग रेडियो शो ग्रेमी अवार्ड वीनर रिक्की केज एवं संस्था के मुख्याले स्थित गौडलीवूट स्टूडियो के सईयूक्त प्रयास से ओम शांती अल्बम रिलीस किया गया अमेरिका मेडिटेटिंग रेडियो शो की होस्ट एवं वाशिंग्टन डी सी में ब्रह्मा कुमारीज की निदेशी का बिके डॉक्टर जैना की आवाज एवं रिक्की केज के अविश्वस्निय संगीत से संगीत बद्ध या अल्बम दस कमेंटरीज का एक अनुखा संग्रह है जिसमें Believe in Yourself, Keep Moving, Save Me, Who Am I जैसे विविद विश्यो पर प्रकाश डाला गया है गीत और संगीत हमेशा ही मनुश्य को आंतरिक शान्ती प्रदान करते हैं इसके साथ ही आध्यात्मिक आंतरिक तरक्की का मारग भी प्रशस्त करते हैं इसी कड़ी में Godlywood स्टूडियो के महक अपश्चिमी देशों में खासकर अमेरिका तक भी पहुँच गई है जिसका प्रमाण है कि अमेरिका के सुप्रसिध्य पर्यावरन प्रेमी, Grammy Award विजेता, गायक रिक्की केज के सहयोग से उम्शान्ती एलबम के लॉंचिंग की गई यह एक बहुत अच्छी और खुश करने वाली ख़बर है इस औसर पर ब्रमाकुमारी संस्थान के वाशिंटन डीसी की निदेशी का बिके डॉक्टर जैना के सहयोग से यह संभव हो पाया इसके लिए Godlywood स्टूडियो बधाई देता है अगली ख़बर नियॉक से है जहां संयूग के राष्ट्व के Commission for Social Development, Champions for Children Organization, ब्रमाकुमारी स्के रेडियो मदुबन एबं Digital Impact Square Organization द्वारा संयूग के तत्वाधान में ओनलाइन टॉक का आयोजन किया गया जिसका विशेरहा Building Stronger Communities, Harnessing Digitalization and Human Potential इस टॉक में मुख्य वक्ता में Radio Madhuban की Production Head B.K. Krishna, US से Champions for Children Organization के Parent Educator Karen, एवं Digital Impact Square से Ecosystem Development Head Banu Prasad ने विशे के तहत अपने विचार रखे, तो वहीं UN में ब्रमाकुमारी स्की प्रतिनीधी B.K. Shivani ने इसे होस्त किया For that, we have to be first happy, contented, and then accepted with the situation. And then how to deal with it, we have to be ready with it. So that made us think and reflect on how do we deal with it. And then we came up with different projects and different programs to make sure that our community is also happy and then they feel home and then family. And then under connection, by using our strength-based approach and validating and building on our parents' strengths, we in turn build strong, trusting connections with the family so that they stay engaged in services and are opening and accepting of our help. I can take a stab in a very brief way. Our experience of reducing inequalities starts with making technology extremely simple, almost invisible, and not necessarily make it too high-tech. I think there is probably no need for a new technology to solve today's social challenges. It's probably the way you can simplify it. आज की खबरों में बस इतना ही और कुछ नई खबरों के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात. तब तक के लिए दीजे हमें इजाज़त, नमसकार, ओम शान्ती. कर दो दो दोगल के साथ अजाज़त, नमसकार, चलादी और की तर दान्ती.